नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभास। दोस्तों, जब से हमारे देश में रेल बजट वित्त बजट के साथ ही आने लगा, यानी कि रेल बजट को खत्म करके वित्त बजट में मर्ज कर दिया गया, तब से यह देखा गया है कि जो रेल बजट है उसमें जो है नई ट्रेनों की अनाउंसमेंट नहीं होती है और जब रेल बजट आ जाता है तब उसके बाद अनाउंसमेंट की जाती है कि रेलवे क्या सब करेगा। इस बार भी ऐसा ही हुआ। जैसे ही यहाँ पे वित्त बजट के साथ साथ रेल बजट आया, अश्विनी वैष्णव जी जो कि रेल मंत्री है, उन्होंने एक अच्छी खासी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने यहाँ पे ये बताया कि रेलवे को कितना फंड मिला है और ये भी बताया गया कि किस राज्य को कितना फंड मिला है। बिहार के बारे में भी उन्होंने यहाँ पे कहा था। और दोस्तों उसके बाद यहाँ पे रेलवे ने एक्शन भी लिया है और इसी एक्शन के क्रम में बिहार को एक नई ट्रेन दी गई है। दोस्तों कौन सी है ये ट्रेन, कहां से कहां तक के लिए चलेगी, आज की वीडियो में इस बारे में बात करेंगे पूरे डिटेल के साथ। दोस्तों इससे पहले क्लोज करूं मेरा आपसे आग्रह, यदि भी चैनल सब्सक्राइब नहीं करना सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यदि हम यहाँ पे इस ट्रेन की बात करें तो वैसे तो ये ट्रेन बिहार होके चलेगी, यानी कि बिहार में ओरिजिनेट और टर्मिनेट नहीं चले नहीं करेगी, लेकिन बिहार वाले इस ट्रेन का अच्छी खासी संख्या में फायदा उठ, उठाएंगे। यदि हम यहाँ पे इस ट्रेन की बात करें तो ये ट्रेन चलने वाली है गुवाहाटी से गुजरात के राजकोट के लिए वाया अहमदाबाद। यदि हम यहाँ पे इस ट्रेन के रूट की बात करें और बिहार में इसके स्टॉपेजेस की बात करें तो ये ट्रेन गुवाहाटी से खुलने के बाद न्यू जलपाईगुड़ी, कटिहार, बरौनी, हाजीपुर, पाटलिपुत्रा, दानापुर, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन होते हुए उज्जैन होते हुए अहमदाबाद होते हुए राजकोट तक जाएगी। यदि हम यहाँ पे इस ट्रेन की कोच कंपोजिशन की बात करें तो यहाँ पे आपको सेकंड एसी का एक डब्बा, थर्ड एसी के आठ डब्बे, स्लीपर के सात डब्बे, जनरल के दो डब्बे, दो एसएलआर के डब्बे दिखेंगे। कुल मिला के बीस डब्बे होंगे और सभी के सभी डब्बे एलएचबी रेक के होने वाले हैं। और दोस्तों यहाँ पे इस ट्रेन की टाइमिंग की बात करें तो ये ट्रेन सुबह के करीब नौ बजे गुवाहाटी से खुलेगी। ये ट्रेन आ जाएगी कटिहार जंक्शन रात के करीब नौ बज के चालीस मिनट पे, नौ पचास में खुलेगी और उसके बाद अगले दिन शाम के करीब सात बज के दस मिनट पे राजकोट पहुंचेगी। वापसी में यह ट्रेन राजकोट से दिन के करीब एक बज के पंद्रह मिनट पे खुलेगी। कटिहार आएगी नौ पंद्रह सुबह में, नौ पच्चीस में खुलेगी और ये ट्रेन पहुंच जाएगी गुवाहाटी रात के करीब साढ़े आठ बजे। यदि हम यहाँ पे इस ट्रेन के चलने की बात करें तो ये ट्रेन चलने वाली है आठ और पंद्रह फरवरी को गुवाहाटी से और वहीं राजकोट से ये ट्रेन चलेगी ग्यारह और अठारह फरवरी को। दोस्तों इस ट्रेन पे आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। उतना ही मिलेंगे के साथ। जय हिंद, जय भारत।